हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक तू माई चैनल आज कल फैशन का मतलग कमफर्ट हो गया है हम ट्रडिशनल कपड़ों को किसी खास मोके पर ही पहनना पसंद करते हैं अगर हम कभी ट्रडिशनल कपड़ों को याद करते हैं सबसे पहले हमारे माई में पंजाबी सूट ही आता है अगर आप पंजाबी सूट पहनना पसंद करती हैं तो आपके लिए ये 5 टेप्स हैं आप इने फॉलो जरूर करें पहले नंबर पर है कि कुर्टे की लंबाई आप ज़्यादा ना रखें पंजाबी सूट हो या पटियाला सलवार उनके साथ जब भी आप कुर्टे सलवाएं तो उनकी लेंथ का ध्यान जरूर रखें लेंथ हमेशा गुठनों से उपर ही रखें नंबर दो पर टिप है कि आप सही फैबरिक चुने अगर आपका फिगर अच्छा है आप स्लिम है तो सूट सलवार के लिए हैवी फैबरिक चुने अगर आपका वजन जादा है आप थोड़े हैवी है तो आपको हलका फैबरिक ही स्लेक्ट करना चाहिए आपको नेट या टीशू जैसे फैबरिक को इग्नॉर करना चाहिए उनी जूस नहीं करना चाहिए अगर आप बहुत ही ज़्यादा स्लिम है बहुत ही ज़्यादा पतले दिखते हैं तो आपको कॉटन और शिफॉन की सूट नहीं सिलवाने चाहिए नमबर 3 पे है कलर, अगर आप सूट सिलवाना चाते हैं तो कलर का बहुत अच्छे से धियान रखे, वैसे तो पंजाबी सूट हर रंग में अच्छे लगते हैं, अगर आप सिलिम दिखना चाती हैं तो आपको महरून ब्लीव जैसे डाक कलर ही सलेक्ट करने चाहिए, अगर आ आपका रंग सामला है तो आपको ज्यादा डाक शेड में सूट सलवार नहीं लेनी चाहिए आपको लाइट शेड ही स्लेक्ट करने चाहिए नंबर चार पर है स्लीफ स्लीफ भी सूट पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल करती है आपको पंजाबी सूट के साथ किसी भी लैंध क स्लीफ सिलवा सकती है अच्छी लगते हैं लेकिन आप यह भी देखे कि आपकी बॉड़ी पर क्या शूट करता है मतलब जो भी आप स्लीफ सिलवारी है वह आपकी बॉड़ी पर अच्छे से सूट करें जैसे कि आपकी बाहें मोटी हैं भारी हैं तो आपको स्लीवलेस नही सिलवानी चाहिए अगर आप पतली है तो आप कहीं भी तरह के कोई भी तरह के डिजाइन बनवा सकती है हमने कुछ इमेजिस वगेरा आपके लिए स्लेक्ट करें आप इन में से कोई भी डिजाइन चूस करके सिलवा सकती है नंबर पांच पे हैं गले का स्टाइल वैसे तो नेक पैटन कैसा भी रखा जा सकता है लेकिन आपको पंजाबी सूथ पे थोड़ा सा नेक का भ्यान देना चाहिए और यह जो डिजाइन है नेक के यह आपके गले पर डिपेंड करता है कि आपकी गर्दन कैसी है अगर आपकी गर्दन लंबी है तो आपको डीप नेक और कॉलर वाली शर्ट दोनों ही बहुत अच्छी लगेंगी और आपके लुक्स को बहुत ही निहार मतलब निखार देगी इन्हेंस कर देगी लेकिन अगर आपकी गर्दन चोटी है तो आपको कॉलर वाली शर्ट नही करें और सब्सक्राइब तो जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो शेयर करें और उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें और मैं आपके लिए से यूस्फुल इंफॉर्मेशन लाते रहूंगी